Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel में। यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सरकारी shikshak bharti 2023 290 से ज़्यादा पोस्ट है, 290 से ज़्यादा परमानेंट पोस्ट है, रेगुलर पोस्ट है। और इसमें अच्छी बात यह है कि दूसरे राज्यों के या दूसरे यूनियन टेरिटरी से बिलोंग करने वाले कैंडिडेट जो इंटरेस्टेड रहेंगे, एलिजिबल रहेंगे, वो एप्लीकेशन कर सकेंगे। एप्लीकेशन ऑनलाइन रहेगी। ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल के बारे में इस वीडियो में देखेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर ये भी देखेंगे कि बीएड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और btc वाले भी अप्लाई कर सकेंगे। सैलरी अच्छी रहेगी, सिक्सटी सिक्सटी फाइव थाउजेंड के अराउंड सैलरी होने वाली है। बाकी की सभी डिटेल्स आगे वीडियो में हम चेक कर लेते हैं। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी ऑफिशियल वेबसाइट पर recruitment सेक्शन में ही आपको नजर आने वाली है। ये notification department of education Chandigarh administration की तरफ से रिलीज हुई है और आप में से बहुत सारे कैंडिडेट ने ऑलरेडी देखा होगा इस एडवर्टीजमेंट को, लेकिन ये वीडियो बनाने के पहले पीछे मेन मोटिव ये है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन की डेट को लेके कैंडिडेट बहुत परेशान है। जो कैंडिडेट ऑलरेडी इसके बारे में जानते हैं वो ऑनलाइन एप्लीकेशन कब से हो रही है इसके लिए, तो आज इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन की डेट की अपडेट आ गई है, तो वो भी देख लेते हैं। पहले एडवर्टीजमेंट आपको याद दिला दूं, ये एडवर्टीजमेंट है अगर आपको याद हो, department education department Chandigarh administration की तरफ से जूनियर बेसिक ट्रेनिंग जेबीटीज पीआरटीज के लिए एडवर्टीजमेंट रिलीज की गई थी। 30 जून 38 जून को ही रिलीज की गई थी। और इस एडवर्टीजमेंट की बात अगर देखी जाए तो इसके हिसाब से ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू हो जानी थी, लेकिन अभी तक नहीं हुई। तो इस वीडियो में देख लेंगे ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए क्या नोटिस आया हुआ है। फ्रेश नोटिफिकेशन आई हुई है। 28 जुलाई से ही ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू होनी थी, आज नाइन्थ अगस्त को ये वीडियो बन रही है, लेकिन ऑनलाइन एप्लीकेशन नाइन्थ अगस्त आफ्टरनून तक नहीं शुरू हुई है। तो अगर आप पहले से जानते हैं तो चलिए देख लेते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन की डेट। और अगर आपको इस एडवर्टीजमेंट के बारे में नहीं पता है तो थोड़ा सा ब्रीफ में मैं आपको बता दूं कि ये एडवर्टीजमेंट पीआरटीज के लिए है, लेकिन इसमें दो सौ तिरानवे पोस्ट हैं, सभी राज्यों के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी अच्छी चीज़ ये है, ये देखें यहाँ पे लिखा है 293 post of junior basic training primary teacher class one to five को पढ़ाना होगा, स्टैंडर्ड एक से लेके पाँच तक को पढ़ाना होगा और चंडीगढ़ में ही जॉब होगा, चंडीगढ़ में ही एग्जाम होंगे। तो 293 टोटल मिला के पोस्ट है, जिसमें जनरल कैटेगरी में 149 है। बाहरी राज्यों के कैंडिडेट इस जनरल कैटेगरी में एप्लीकेशन कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन की डिटेल भी अगर आपने पहले भी चेक किया होगा, नहीं किया है तो देख लें। इसमें पे स्केल काफ़ी अच्छी है, गवर्नमेंट की वैकेंसी है, पे स्केल है 9300 से लेकर 34,800 प्लस ग्रेड पे 4200। तो करंट जो बेसिक पे सेवन पे स्केल चल रहा है उसके हिसाब से सैलरी काफ़ी अच्छी बनेगी। इसमें क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, क्वालिफिकेशन भी काफ़ी अच्छा है।
क्योंकि बीएड वालों को भी अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं। अगर आप 50 परसेंट ग्रेजुएट हैं ग्रेजुएट हैं 50 परसेंट या अबव मार्क्स के साथ, स्नातक किसी भी सब्जेक्ट से, जब यहाँ पर आप क्वेश्चन करते हैं कि कौन सा सब्जेक्ट, तो कोई भी सब्जेक्ट, क्योंकि prt में कोई भी सब्जेक्ट रहता है, तो किसी भी विषय से आप 50 प्रतिशत या अधिक अंकों से ग्रेजुएट हैं, बीएड है, तब भी अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप ग्रेजुएट हैं किसी भी प्रतिशत मार्क्स के साथ में, 50 परसेंट नहीं भी है बट आपने डीएलएड किया हुआ है दो साल वाला, तब भी आप कर सकते हैं अप्लाई। stet होना चाहिए क्योंकि प्राइमरी वाला है, इसलिए stet पेपर वन क्लियर होना चाहिए। तो बीएड और डीएलएड दोनों अप्लाई कर सकते हैं। तो ये बात हो गई थी। और एज क्राइटेरिया की बात, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए वेट करें, बस एक थोड़ी सी अपडेट मैं आपको दे देती हूँ। और इसके बाद एज लिमिट जो है minimum twenty one years and upper age limit thirty seven years होना चाहिए। तो मिनिमम इक्कीस वर्ष और अधिकतम सैंतीस वर्ष, क्योंकि सभी राज्यों के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन की डेट की इंतजार का इंतजार हो रहा है। तो अभी इस पर देख लेते हैं अपडेट क्या है। एक्चुअली बीच में एक और नोटिस आई थी कि एट अगस्त से ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू कर दी जाएगी, लेकिन एट अगस्त को ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू नहीं कर, की जा सकी। तो फिर से रिपोर्ट आई है, फिर से एक अपडेट आई है, वो देख लेते हैं। शिक्षा विभाग की ओर से जेबीटी के नियमित दो सौ तिरानवे पदों पर भर्ती के लिए मंगलवार को विंडो ओपन की गई थी। मंगलवार मतलब एट अगस्त 2023 को नई डेट के हिसाब से न्यू नोटिस जारी की गई थी कि एट अगस्त को अब ऑनलाइन एप्लीकेशन होगी, तो विंडो ओपन की गई थी। विंडो ओपन की गई थी, लेकिन टेक्निकल रीजन हो गए, टेक्निकल इश्यूज आ गए और बंद करना पड़ा पोर्टल को। तो इसके लिए अभ्यर्थी बुधवार शाम पाँच बजे से आवेदन कर सकेंगे। तो अगर इस न्यूज़ की माने तो नाइन्थ अगस्त 2023, 9 अगस्त 2023 को शाम पाँच बजे से फिर से पोर्टल आपको देखने को मिल सकती है, अगर टेक्निकल कुछ प्रॉब्लम नहीं हो जाए, क्योंकि फिर से बीस जुलाई की डेट थी, आठ अगस्त किया, आठ अगस्त को भी बंद कर दिया, नाइन अगस्त को फिर से आई डेट की शाम पाँच बजे। तो वेबसाइट की लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देती हूँ। 150 अंकों की परीक्षा होगी, पेपर में 40 प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य हो गया, चयन मेरिट के आधार पर होगा। तो इतना क्लियर है। और इसमें क्या लिखा है, ग्रेजुएशन और डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन जरूरी, साथ ही बैचलर वाले भी कर सकते हैं जिनके पास बीएड है। सैंतीस वर्ष के ऊपर नहीं होनी चाहिए, ये जनरल कैटेगरी के लिए। नियमित भर्ती है, परमानेंट पोस्ट है, आज से आवेदन, आज मतलब नाइन्थ अगस्त। तो ये अपडेट आ गई। जो ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल के ओपन होने का वेट कर रहे हैं, एक बार वेबसाइट चेक कर लेते हैं। वेबसाइट पे जाके आपको देखना कौन सी वेबसाइट पर, वो भी देख लेते हैं। और अगर आप और डिटेल चाहते हैं तो वीडियो को थोड़ा देखते जाएं तो मैं और डिटेल आपके लिए कवर कर देती हूँ। तो ये official website department of education Chandigarh administration, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आप देखेंगे आ, फिलहाल आपको क्विक लिंक्स में कोई भी लिंक ऐसा नज़र नहीं आ रहा, ऑनलाइन लिंक फॉर कोई भी लिंक फिलहाल नहीं है, क्योंकि ये वीडियो बारह बज के अंठावन, बारह बज के अंठावन सेकेंड पे बन रही है दोपहर में, तब तक तो कोई लिंक नहीं है। पाँच बजे की बात है तो शाम पाँच बजे इसी ऑफिशियल वेबसाइट पर आप recruitment सेक्शन में चले जाएं। recruitment सेक्शन आपको कहाँ मिलेगा वो भी चेक कर लेते हैं। ये थ्री डॉट्स भी काम नहीं कर रही, ये वेबसाइट भी थोड़ी अजीब है। ये थ्री डॉट्स बेसिकली दिए जाते हैं कि काम करता है ये, फिलहाल देखते हैं। तो मैं आपको क्या करती हूँ, ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसकी जो recruitment पेज की लिंक है, ये recruitment पेज है, इसकी लिंक आपको इसी यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देती हूँ। नीचे तक स्क्रॉल डाउन करें आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को, लिंक मिल जाएगी। इसे में आप देखें पब्लिक नोटिस पहले आई थी कि एट अगस्त को होगा, ये नोटिस अब ओपन नहीं हो रही है, बट यहाँ पर डिटेल एडवर्टीजमेंट जो देखना चाहते हैं कैंडिडेट यहाँ पर है तीस जून की डेट से recruitment notice and detail advertisement for the post of JBT under education department Chandigarh administration. इसमें सारी डिटेल देख सकेंगे और नई अपडेट के हिसाब से जो न्यूज़पेपर में पब्लिश हुई है उसके हिसाब से आज जो है शाम पाँच बजे बुधवार को ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल जारी हो जानी चाहिए। बुधवार मतलब Thursday sorry Wednesday ninth August two thousand twenty three, नौ अगस्त दो हज़ार तेईस को शाम पाँच बजे से ऑनलाइन एप्लीकेशन की पोर्टल ओपन होगी मोस्टली इसके हिसाब से, न्यूज़पेपर के हिसाब से। अब आप एग्जिट ले सकते हैं, जो कैंडिडेट ऑलरेडी जानते हैं इसको, उसकी डिटेल जानते हैं उनके लिए ठीक है। कुछ कैंडिडेट नए भी सब्सक्राइबर होते हैं या नए होते हैं उनको नहीं पता होता है, तो उनके लिए कवर कर देती हूँ कि इसमें कैसे सिलेक्शन क्राइटेरिया होगी। सिलेक्शन क्राइटेरिया रहेगी 150 मार्क्स का objective type multiple choice question रहेगा। इसमें 40 परसेंट सभी कैंडिडेट को लाना होगा और मेरिट लिस्ट बनेगी। 40 परसेंट तो क्वालिफाइंग मार्क्स इतना तो लाना ही होगा और इसके बाद मेरिट लिस्ट बनेगी। इंटरव्यू इसमें नहीं है, कोई इंटरव्यू का झंझट नहीं है, मतलब इसमें मेरिट लिस्ट में नाम आ गया तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपको ज्वाइनिंग मिल जाती है। इसके बाद बात कर लेते हैं कि इसमें जो क्या क्या क्वेश्चंस रहेंगे। ढाई घंटे का पेपर रहेगा। इसमें general awareness, reasoning ability, arithmetic and numerical ability, teaching aptitude, information and मतलब कंप्यूटर पे रहेगा, इंग्लिश लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन पे। ये जो एक पंजाबी लैंग्वेज है ये डिफिकल्ट हो सकता है उन कैंडिडेट्स के लिए जो पंजाब के नहीं है, तो ये इसको छोड़ के आप बाकी में स्कोर कर सकते हैं। हिंदी लैंग्वेज है, मैथमेटिक्स है, जनरल साइंस है एंड सोशल साइंस है। आप एप्लीकेशन करना चाहें तो इसके इसको देखते हुए आप अप्लाई कर सकते हैं। सभी सेक्शन आप टच कर सकते हैं, सभी सेक्शन को आप तैयार कर सकते हैं। सिर्फ एक सेवन वाला जो पॉइंट है इसको आपको ऐसे सोचना होगा कि इसको छोड़ के आपको हाईएस्ट मार्क्स लाने हैं। 150 में 140, 140 में आपको हाईएस्ट स्कोर करना है, तो ये है। और इसके बाद अगर बात करते हैं कि फीस वगैरह, तो फीस देख लेते हैं। ये नए कैंडिडेट्स के लिए मैं कवर कर दे रही हूँ। हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा पेपर, पेपर का प्रॉब्लम नहीं है। जिनको इंग्लिश समझता है वो इंग्लिश, साउथ इंडियंस वगैरह हैं, जिनको इंग्लिश में कंफर्टेबल है तो इंग्लिश में, हिंदी में आपको अच्छा लगता है, हिंदी में आपने हिंदी मीडियम में पढ़ाई करी है तो हिंदी में क्वेश्चन को पढ़ के समझ के हिंदी में आंसर करने का भी ऑप्शन आपको दिया रहेगा।
इसके बाद फीस की बात कर लेते हैं। ये मैं इन उन कैंडिडेट्स के लिए रिपीट कर दे रही हूँ जिन कैंडिडेट्स को पता नहीं, नए होते हैं वो तो उनको पता नहीं होता है। फीस की डिटेल चेक कर लेते हैं। ये डेट अभी वैलिड नहीं रह गई है, नए डेट के हिसाब से जो लास्ट डेट रहेगी वो अब से बढ़ा दी जाएगी, क्योंकि ऑलरेडी लेट शुरू हो रहा है तो लेट ही जो है। फी की डिटेल देखें, फी वो बताया जाए नॉन रिफंडेबल होगी। एक बार आप पे करेंगे आप फिर आप सोचेंगे विड्रॉ करें तो विड्रॉ नहीं होता है फीस। फीस थाउजेंड रुपीज़ है और अगर एससी कैंडिडेट रहेंगे तो बाहर के कैंडिडेट और जनरल कैटेगरी में अप्लाई करेंगे तो थाउजेंड रुपीज़, बाकी एससी कैंडिडेट जो वहाँ के होंगे डोमिसाइल रहेंगे उनको पाँच सौ रुपये five hundred rupees application fee लगेगी। ये डेट नहीं देखना, डेट अभी फ्रेश डेट है। फ्रेश डेट के हिसाब से जैसे अभी बोल रहे कि नाइन्थ अगस्त को शुरू होगी तो नाइन्थ अगस्त को शुरू होगी और ऑनलाइन एप्लीकेशन लास्ट डेट जो बढ़ाई जाएगी। अगर न्यूज़पेपर की बात माने तो 31 अगस्त तक करना होगा आवेदन। शिक्षा विभाग की ओर से दी नई जानकारी के अनुसार अभ्यर्थी इकतीस अगस्त शाम पाँच बजे तक आवेदन कर सकते हैं। वहीं चार सितंबर दो बजे तक फीस जमा करवानी होगी। तो ये है अपडेट।